आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग इस्टोरी हेप्टिक्स के उपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आगे आने वाले एपिसोड भी आपको जल्द जल्द मिल सकें इसके अलाव हमें 4K का टार्गेट जल्दी से कंप्लेट करवाना है यहाँ प पर वे सोचता था कि जो ऐलोग राक्स होते है ना ये हमें सा लड़ाई, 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 लड़ाई के बारहे में सोचा करते थे हालां कि वे हैसा कोई यैद यह ऐसे को लड़ाई नहीं किया करते थे वो यहाँ पर कभी भी इन तरह से लड़ाई नहीं किया करते थे वो भी इस तरह से बोल कर तो बिल्कुल भी नहीं और चलो ठीक है इसके अलावा यहाँ पर यहाँ पर होना एक पहले से बहुत जादा खतरनाक चीज हो चुकी थी आखिरकार आज पास के अंदर बहुत सारे मासर टीचर्स गूम रहे थे तो यह यहाँ पर क्या कर रहे हैं विपिन यहाँ पर इसके बारे में सोचता जा रहा था क्योंकि यह प्राचीन मंदिर है प्राचीन मंदिर के अंदर बहुत सारे मासर टीचर्स आए हुए थे और यहां पर यह खुले आहम आ कर, इन सबी कोई चैलेंज करने लगे थे, आखिर का ऐसा क्या चल रहा था, क्या हो सकता था, आखिर का जिसकी वज़े से यहां पर ऐसा हो रहा हो, तो जहां पर विपेल इससे हिरान था ना, तो विपेल उसको समार जाता है, बेटा मुझे पत कि अंदर प्राचीन संथ खड़े हुए हैं इसी वड़으면서 इंके अंदर इतीज़ादा हिमत नहीं है कि यहाँ पर यह आक बंद करकर हमारे उपर एटेक कर दे इसके now कम भी कुछ सकते हैं उनके आज सपास के एरिया के नंदर ही चुपय हुए हैं वह सामने नहीं आ सकते हैं इसी वज़ा से यहां पर उन्होंने अपने आपको रोका हुआ है और इससे भी ज़़ाद मेहतुफ़ून बात जो है न वह यह है कि हमारे जो शेंग कभी लेके प्राचिन संत हैं वह भी इसी एरिया के अंदर हैं प्राचिन संत क्या वास्तों में आप सच गह रहे हैं क्य हमारे शेंग कब लेगे प्राचिन संथ भी यहीं कहीं पर है विपिन यहां पर हेरान था जब उसने सुना कि यहां पर वास्तों में क्या चल रहा था अब जाकर उसको यहां पर सबकुष समझ में आ चुका था बात कुछ एसी थी प्राचिन संथों का यहां पर आना और यहां मुस्किल से मिला करते थे इसी वज़े से यहाँ पर अब दोनों परक्स आएंगे तो नहीं और यहाँ पर लड़ेंगे भी नहीं आखिरका उन्हें अपने उपर भी ध्यान देना था और यहाँ पर कम से कम प्राचिन संथों की मुध भी होनी चाहिए थी इसके अलावा अगर वह यहाँ पर दोनों प्राचिन संथ एक साथ लड़ने लग जाते हैं और बाद में उनको वह कोडेक्स भी नहीं मिलता है तो उसके साथ में उनके साथ क्या हो सकता है कि यहाँ पर उनका प्राचिन संथ भी चला गया है और इसके अलावा बेटा यहाँ पर यह मेर को चुनोती देकर मेर से वो दिवेता भी लेना चाहते है उसकी साथ में अब जो विपूल था ना वो अपने पास में से अपनी वही तलवार बाहर निकाल लेता है उसकी साथ में वह में साथ से लड़ा करता है और वह आगे जाने लगता है लेकिन जिससे पहले कि यहाँ पर वह आगे बढ़ पाता या आगे जाई पाता ना उससे पहले विपिन कहता है रोगिए डेड़ आप कहा पर जा रहे हैं इनसे मैं ही यहाँ पर निपट लूँगा विपिन ने अपने पिता को वहीं पर रोक दिया था और वो आज़ाई तरफ बढ़ने लगता है क्या तुम तुम आज़ाना चाहते हो वहीं विपूलफूरी जरसे अचंबित रह चुका था वहीं दूशी तरफ विपिन कहता है हाँ हाँ वास्तों में बात कुछ यहाँ पर आते आते हैं मुझे बहुत से संसा दन्वीले हैं इसके अलावा मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कि मेरे अंदर किस तरह की पावर बढ़ी हुई है और म यहाँ पर चेक कर सकूँ कि उनके अंदर किस तरह से मेरे साथ देने के लिए काबिलियत है या नहीं इससे बात कुछ चैसी थी कि विपिन अपने पावर को भी तो यूज़ करना चाह रहा था लेकिन इसके अलावा यहाँ पर सब ज़्यादा में चीज जो तीना वह यह थी कि वह अपने पिता को यहाँ पर आगे बिरज नहीं सकता था आखिरका उसका बेटा यहाँ पर बेटा है तो उसके पिता को यहाँ पर लड़ने की क्या जरूरत पड़ गई थी आखिरका वह अपने पिता को यहाँ पर चोटिर होते वे तो बिल्कुल भी नहीं देखना चा रहा था अच्छा ठीक है चलो फिर यहां पर तुम अगर लड़ना चाहते हो तो तुम लड़ सकते हो यहां पर विपुल ने बड़े सांती साथ में कहा लेकिन उसे आत्म को कहता है हाँ अगर यहां पर तुम बोजाता ही मजबूर हो जाओ या फिर उसको हरा ना पाऊना तो जल्दी बिना कुछ सोचे समझे पीज़े की तरफ आ जाना मैं तुम्हें यहां पर कुछ भी होते हुए नहीं देख सकता अगर दिवेतावीज की बात है तो हम लोग उसे वहाँ पर दे देंगे हमें तुम से ज़्यादा इंप्रेंट कोई और नहीं लगता है तो वहीं ज जिदा के साथ में लड़ना है तो उससे पहले यहां पर तुम्हें मेर को चुनोती देखकर साइड में हटाना होगा उसकी साथ में यहां पर वह उन्हें देखने लगता है तो उसकी साथ में एक राक्सास आगे बढ़ते हुए कहता है मैं यहां पर तुम्हें चुनोती दे और लुकता है और कहता है चलो ठीक है यहाँ पर तूमने अपना फाइदा देख लिया है लेकिन इसमें हमारा क्या फाइदा आखिरकार हम क्यों यहाँ पर आएं हड़ीया तुड़ाएं और तुमने अब हम फैदा रहे था तौह प्रसे अपना वही 101 ओट वार्या दिमाग य ये एक सिल्ड है जिसके साथ में तुम अपने आपको प्रौटेक्ट कर सकते हो वहाँ पर उसके सांबर में एक रेट कलर की शियल' बहार निकाल लेता है जो देखने से कवच और उसकी सामने एक सिल्ड भी लखी गई थी, जो ढाल थी वहाँ पर उसकी साथ में अटेज भी थी और उसके अंदर से खतनलाग एनरजी बाहर निकल रही थी वो डार्क रेड कलर के अंदर था और इसके अलावा उसके उपर एक मुकोटा भी था कुछ ऐसा था जैसे कि यहाँ पर कोई अध्रिश इंसान हो जिसनाई यहाँ पर हाथ में ढाल और सर पर वो मुकोट लगाते हो यहाँ पर उसका वज को पेना हुआ हो क्या बस यह एक तुम पागल बागल हो क्या तुम चाहते हो कि यहाँ पर क्योई हम इस एक गरेड संथ के लिए यहाँ पर लड़ाय करने लग जाए अरह कम सकम कुछ सरम तो करो तुम लोग तुम यहाँ पर बिल्कुली मुर्ख हुर्ख हो क्या यहाँ पर यहाँ हमें तुम मुर्ख समझते हो यहाँ पर तुम्हें चाहिए दिवे ताबिज और δीवे तबीच के बतल है तुम यहा पर ओभी यहां पर दीवे तबीच भी आ जाता है वो भी यहां पर प्र day previous तो नहीं है लेकिन यहां पर जो अदिनस तबीच है अब उसको उक्साने लग रहा था वास्ताओ में अभी यहां पर वह उस कहने वाला था कि वहाँ पर वह राक्सिस करता है ओ अच्छा तो तुम्हें यह नहीं चाहिए तो ठीक है तुम मुझे बताओ कि आखिरकार आप तुम्हें और क्या चाहिए तो वह यह वीपिन का मुह ही है वह यहाँ पर कैसे चुप रहा सकता था वह कहता है ज्यादा कुछ नहीं यहाँ पर तीन ग्रेट संत्य कलाकृतिया चल जाएगी जिसके साथ में तुम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो क्या कुछ कम नहीं वहाँ पर जैसे विपिन ने वह सम्त कहे न तो उसके साथ में यहाँ पर राक्साश गूरीट से हिल जाता है उसका दिमाग फिर जाता है तो वहाँ पर वह कहता है अच्छा ठीक है एक काम करो कि यहाँ पर थोड़ी देर वेट करो यहाँ पर मुझे कुछ सोच विचार करने का समय तो देही सकते हो ना तो वाई वीपिन उसका कहता है हाँ आचा ठीक है तुम यहां पर अपने इसाप से कुछ भी देख सकते हो वैसे भी तुम्हें बता होगा कि कला करते है तो इसी बढ़िया होनी चाहिए वह भी ग्रेट संथ के उपर होनी चाहिए क्योंकि यहां पर तुम अभी अधिनस्थ होल के अंदर जा रहे हो वहापर जाने के बाद में तो तुम्हें और व्यादा पावरफुल पावरफुल सीज़े मिल जाएगी इसी वज़े से तो उसकी साथ में वह राक्सेस पीसी ता चला जाता है और अपने गुरूप के पा उसकी साथ में यहांपर जो राक्स्ताना अपने हाथ को जटका देता है और उसकी स् port di video 10 बाहर निकाल लीता है और वह भी उनकी सामने तेरनेा सुरू कर देता है तो वह राक्स्ता है चलो ठीक है सुरू करते हैं तो उसकी साथ में यहाँ पर अवव जल्दी से अपने पास में से एक ठलवार को बाहर निकाल लेता है वो अपना समय आपर बिल्कुल भी बरबाद नहीं करना चाह रहा था लेकिन जिससे पहले कि वह आखे बढ़ पाता वावर विपिन करता है अरे अरे रुको तो सही यहाँ पर हम लोगों ने तो अभी यहाँ के कुछ उचित नियमों के बारे बात ही नहीं की है हम तो यह बताई नहीं लगा सके कि यहाँ पर हमें क्या क्या यूज करने को मिल सकता है तो इसी वज़े से हम लोग पहले यहाँ पर नियमों का पता लगा लेते हैं क्या नियमों का पता यहाँ पर वो राक्स सोड़ा सा हैरान था तो वह कहता है आचा ठीक है यहाँ पर तुम बताओ कि आखिरकार तुम कौन से नियमों का बात करना चाह रहे हो तो वह विपिन अपनी दिमाग लागाता है और कहता है देखो यहाँ पर हम लोग अभी एक उचित द्वंद लड़ने के लिए चाह रहे हैं तो उचित द्वंद का मतलब होना ची उचित का उचित तो जैसे कि यहाँ पर formation masters formation मना के अच्छे होते हैं तो यहाँ पर जो 20 टेमर्स होते हैं वो 20 के अंदर अच्छे होते हैं तो उनके ही वह हत्यार हुआ करते हैं तो यहाँ पर मेभी तो एक कुछ होना तो मेभी क्या अपने उन सभी सादरों का यूज़ कर सकता हूँ जिसके लिए तुम कह रहे हो तो वहीं दूसे तरफ यहाँ पर उसने कहा हाँ ठीक है बिल्कुल तुम यहाँ पर कुछ भी कर सकते हो तुम जो चाओना वह कर सकते हो वास्तव में राकसस को भी पता था कि हाँ वास्तव में किसी का वेवशा है यहाँ पर बहुता है खूल यहाँ कर आगाकर यहाँ पर कैवल फौर्मेशन का यूज करकर लड़ सकता था तो यहाँ पर भीस्टमर भीस्ट का यूज करते वी इसी वह जैसे यहाँ पर उस राकसस में जııard आखाना ज्यान नहीं दिया। तो उसकी साथ वैपिन कहता है ओढ़ा थीक है अगोर तुम यहां पर तय्यार हो तो चलो शुरू करते हैं उसकी साथ में जूरा राखसस आना वो अपनी जगपनी गपरिक खड़ा होता है और अपने हाथ यंदर तरवाल ले लिता है उसके साथ Vipin कहता है ठीक है चलो मैं भी सुरू करता हूँ इसके अगले पर विपिन जल्दी से बस चुटकी बाजाता है और अगले पर चलो बहार आऊ जल्दी से और वहाँ पर जाओ उस राकसस को मार डालो विपिन इतना कहता है और पांच आकरितिया बाहर निकल कर आ जाती है विपिन के वही पांच सबसे ज़्यादा खतरनाक धुवाधर यहाँ पर बीस्ट बाहर आ चुके थे वहीं उसको देखने ये बाद में जो राख सस्ताना वह रोने का गाया पर पहुंच चुका था